Hey guys, welcome to Physics in Playground. So doctor साहब तीन महीने बच गए हैं और तीन महीने में आराम से पढ़ाई करो, खुश रह के पढ़ाई करो और ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है कि यार क्या होगा क्या नहीं होगा, भूल जाओ रिज़ल्ट, भूल जाओ, सिर्फ और सिर्फ मेहनत करो, आज नहीं तो कल, ये गारंटीड है, ये आज नहीं तो कल मिलता ही मिलता है, ठीक है। और हार्ड वर्क एक ऐसा चीज़ है ना, आप किसी को भी पीछे छोड़ दोगे। सो हाँ, अच्छे डायरेक्शन में होनी चाहिए वो हार्ड वर्क। तो कोई मेंटर एक अच्छे अगर मिल जाए तो कोई भी इंसान कुछ भी कर सकता है, ठीक है। तो कोशिश करूँगा आपकी हेल्प करने की। तो अभी एक बात बता देता हूँ कि ये उन बच्चों के लिए जिन्होंने जिन्होंने दो साल तीन साल पहले से मेहनत किया है, ये उनके लिए नहीं है कि जो आज जीरो पे है और वो सोच रहे हैं कि आज से स्टार्ट करेंगे और कंप्लीट कर देंगे। तो ये मेरे हिसाब से इम्पॉसिबल है। बाकी डलती है वीडियो, डलती है टैगिंग भी डलती है और टाइटल भी रहते हैं, how to score three hundred means three sixty out of three sixty in bio in three months और how to score more than six hundred in three months. So but मुझसे पूछोगे तो ये मैं तो नहीं कर पाऊँगा, सो आपको बताऊँगा भी नहीं। तो अब आते हैं अपने मेन जो टॉपिक है कि हम कैसे तीन महीने में इतने अच्छे से पढ़ें कि हमारा जो स्कोर है वो इम्प्रूव हो जाए। तो क्या-क्या पढ़ना है, क्या-क्या इम्पोर्टेंट है, वो अब दिमाग में रखना। सबसे पहले फिजिक्स, पहले तो ये दिमाग में रखो कि 150 क्वेश्चंस आपको करेक्ट करने हैं। हमें टॉप नहीं करना है भाई, हमें टॉप नहीं करना है, ठीक है ना। हमें रैंक वन लाना है, ना हमें रैंक टू लाना है, ना हमें एम्स चाहिए, ना हमें बला बला चीज़ें चाहिए। हमें मेडिकल कॉलेज का एक सीट चाहिए, बाकी हम कर लेंगे, हम बहुत वर्ल्ड क्लास टॉप डॉक्टर बन जाएंगे, ठीक है। तो हमें टॉप वॉप का वो सब नहीं, झोल झाल ये सब करना है। तो हमें सिर्फ एक सीट चाहिए बाई हुक या बाई क्रुक। उसके लिए हम मेहनत करेंगे, मेहनत करना हमारे हाथ में है, हम करेंगे। अपना वो बोलते हैं ना, कर्म करना चाहिए। सो अपने कर्म पे फोकस करो, रिजल्ट मिलना होगा तो मिलेगा, अगर आपने कर्म सही तरीका से किया होगा तो। 220% गारंटेड है कि कर्म आपने सही तरीके से किया तो आपको फल मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। ये गारंटेड है, ये ऐसा नहीं होता। बहुत जगह आप सुने हुए कि मैंने बहुत मेहनत किया, बहुत मेहनत किया, बट मेरा स्कोर इतना नहीं आ पाया। तो नहीं, आपने मेहनत 540 का ही किया था, ठीक है। वो आपको लग रहा होगा कि इतना ही मेहनत से 600 आता है, बट नहीं, जो 600 लाया ना उस बच्चे से मिलो और उससे पूछो कि हाँ तुम कितने घंटे पढ़ते थे और कितना इफेक्टिव पढ़ते थे।
ठीक है, घंटे पे मत जाना कि इतना घंटा है उतना घंटा पढ़ना है, कितना इफ़ेक्टिव पढ़ते थे, प्रोडक्टिविटी क्या होती थी, उनसे पूछो तब समझ में आएगा कि मैं उनके मतलब बराबर नहीं था, ठीक है, उनके इक्वल नहीं था। तो बस यही है, इनजस्टिस नहीं होता भाई, ये हमारे हाथ में, समझ रहे हो कितनी बड़ी चीज़ है, ठीक है। ये कोई इंजीनियरिंग नहीं है, ये कोई साइंटिस्ट नहीं है, रॉकेट मून पे छोड़ दिए और फिर वो लैंड नहीं किया, कोई बात नहीं, 200-300 करोड़ या जितने भी करोड़ की लॉस होगी फ़र्क नहीं पड़ेगा, बट यहाँ फ़र्क बहुत ज़्यादा पड़ जाता है, ठीक है, जान से बड़ा कुछ भी नहीं होता, तो ये बहुत बड़ा फ़र्क है। और डॉक्टर बनना इज़ लाइक पूरा दुनिया में वो नेक्स्ट लेवल की चीज़ होती है, बहुत ही ज़्यादा नेक्स्ट लेवल की चीज़ होती है। सो खुद पे प्राउड फील करो कि आप तो कम से कम पढ़ रहे हो, आप एग्ज़ाम दे रहे हो, ठीक है, NEET की एग्ज़ाम दे रहे हो ना, बहुत ज़्यादा अच्छी बात है, काफ़ी है ये। अब सो डिमोटिवेट बिल्कुल भी नहीं होना। फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी, तो इसमें क्या क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। फिजिक्स में ये जो लिखे हुए हैं electrostatics, mechanics, optics, modern physics, heat and thermo, ये जो पांच मॉड्यूल्स, पांच टॉपिक्स लिखे हुए हैं ना, इन पांच टॉपिक्स को अच्छे से पढ़ना, एकदम बेस क्लियर होना चाहिए। ये जो फिजिक्स है ना, फिजिक्स का ये बेस है, ये सबसे पहला बेस है मैकेनिक। ये अगर आप कर लेते हो ना, देन हीट एंड थर्मो कर लेते हो, कहानी हो गया। एक भैया हैं, भैया क्या बहुत ही करीबी हैं, तो वो इलेक्ट्रिकल इंजीनियर है, तो उन्होंने मुझसे पूछा था कि करंट किसे कहते हैं, तो नॉर्मल जो आपका डेफिनेशन होता है वो डेफिनेशन बोल दिया, मैं तो मेडिकल का बंदा हूँ, सो जो ट्वेल्थ में पढ़ा था वही बता दिया। तो देन वो बोलते हैं नहीं, ठीक है, तो वहाँ पे आता है हीट। जब आप करंट का डेफिनेशन पढ़ो, अभी तो नॉर्मल सा क्यू बाई टी कर दोगे, बट वहाँ पे जब पढ़ोगे इंजीनियरिंग में तो वहाँ पे हीट भी रिलेटेड और एट द टाइम टी ये भी आएगा डेफिनेशन में, ठीक है। सो बेसिक्स हमेशा अपना क्लियर रखना, और ये जो है ये बेसिक्स है, ये पूरा का पूरा फिजिक्स का बेसिक है। मैकेनिक्स जो देख रहे हो ये मैकेनिक्स पूरा का पूरा मैकेनिकल इंजीनियरिंग का बेसिक है। अगर बेसिक क्लियर नहीं है और आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग करने जाते हो तो कहानी ख़त्म है आपकी, ठीक है, कुछ नहीं कर पाओगे, वो सिर्फ ऊपर ऊपर होगा। वहाँ पे भी जा कर के आपको बेसिक्स अपनी क्लियर करनी होगी, ठीक है। इंजीनियरिंग के फर्स्ट ईयर में आईआईटी कानपुर में हो या लखनऊ में हो, कहीं पे भी हो, ठीक है, वहाँ करना होगा। सो अब आते हैं यहाँ पे केमिस्ट्री में। तो ये याद रखना, ये पांच टॉपिक आपको क्लियर करना, पूरे बेसिक्स से पढ़ो और अच्छे से पढ़ो, मन लगा के पढ़ो। पढ़ाई यार सब कुछ है, <laughs> मुझसे पूछोगे तो पढ़ाई सब कुछ है, पढ़ाई से ज़्यादा इंटरेस्टिंग इस पूरे दुनिया में कुछ भी नहीं है, ठीक है, बहुत इंटरेस्टिंग है। बस एक बार किताबें खोलो, चीज़ें समझ में आएगी, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। सोशल मीडिया मुझसे पूछोगे तो महा बोरिंग लगती है, बट ठीक है, वो भी है, यूज़फुल है, कहीं ना कहीं यूज़फुल है वो भी, उसकी भी अपनी काम है, बट वो ज़्यादा बोरिंग है इन सब चीज़ों से, ये सब ज़्यादा मेरे हिसाब से। और अगर आप खोलोगे तो आप भी जान जाओगे बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। देन केम में आते हैं। केमिस्ट्री में ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक के लिए N C E R T is like Bhagavad Gita, Quran, Guru Granth और बाइबल, ठीक है, सारा कुछ बोल दिया, कुछ छोड़ा नहीं मैंने। सो, यही है, एन सी ई आर टी अगर कर लेते हो कर लेते हो तो आपका हो जाएगा organic and inorganic. For physical chemistry N C E R T, J E E mains के क्वेश्चन, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ये कर लेना। कैम में ऐसा नहीं बोलूँगा कि मैं ये पढ़ लो, ये पढ़ लो, ये पढ़ लो। कैम में सारे चैप्टर्स, सारे सब्जेक्ट ऑर्गेनिक एंड ऑर्गेनिक सब कुछ आपको पढ़ना होगा, सारा टॉपिक आपको क्लियर करना होगा, ठीक है। देन बायो में N C E R T plus biology doses, तो ये बायोलॉजी डोजेस मैं आपको दिखा देता हूँ। Biology doses physics in playground में जाना, physics in playground, physics in playground में जाना और यहाँ पे प्लेलिस्ट में आ जाना, ठीक है। ये देखो, ये 99 वीडियोस डले हुए हैं बायोलॉजी डोजेस के लिए, ये करने हैं 99 वीडियोस। देन 14 वीडियोस है, प्रैक्टिस टेस्ट है, ये कर लेना। देन केमिस्ट्री डोज है, 32 वीडियोस है इसमें, ये कर लेना। ये कैम के लिए ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक के लिए, मेनली ऑर्गेनिक है तो ऑर्गेनिक के लिए मोर देन इनफ है। एंड बायो तो ये काफ़ी है, ठीक है। एन सी ई आर टी के साथ अगर ये दोनों कर लेते हो काफ़ी है। पूरा एक एक एन सी ई आर टी का क्वेश्चन इसमें मैंने घुमा घुमा करके डाला है, क्लियर है। सो ये कर लेते हो। और मैं कोशिश करूँगा फैब के मंथ में जिस दिन हॉस्पिटल ना रहे, जिस दिन मैं थका हुआ ना हूँ, उस दिन मैं वीडियो अपलोड करूँगा, ठीक है। बायोलॉजी में प्रॉमिस कर सकता हूँ मैं कि 360 आउट ऑफ 360 आपका आएगा। एंड कैम में आप 35 question out of 45, 35 to 40 question करके आ, आओगे। फिजिकल केमिस्ट्री भाई वो आपके प्रैक्टिस पे डिपेंड करेगा, आप कितनी स्पीड सॉल्व करते हो। सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट आपको आता है या नहीं आता है निकालने। अगर सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट का सिर्फ फॉर्मूला मालूम है बट आपको निकालने नहीं आता है, ठीक है, कैलकुलेशन करना होता है वहाँ पे, तो इक्विलिब्रियम में अगेन वहाँ पे कैलकुलेशन करना होता है, काइनेटिक में आपको करना होता है, केमिकल काइनेटिक्स करके एक चैप्टर है, वहाँ पे आपको थोड़ा सा कैलकुलेशन करना होगा। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में आपको कैलकुलेट करना होगा, वो कैलकुलेशन जितनी फास्ट होगी उतनी अच्छी फिजिकल केमिस्ट्री होगी। इसलिए मैंने Jee Mains का प्रीवियस ईयर भी बोला है, बिकॉज Jee Mains से कॉपी पेस्ट करते हैं वो लोग।
अगर टाइम मिले तो ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक के लिए भी कर लेना। एंड ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक के लिए बिटवीन द लाइंस पढ़ो, जीओसी हाइड्रोकार्बन इधर ऑर्गेनिक में रखना सबसे important, and halo alkene halo arene भी देख लेना। एंड इनऑर्गेनिक में तीन चैप्टर्स कर लो, पूरा का पूरा इनऑर्गेनिक हो जाता है। पहला पीरियोडिक, दूसरा chemical bonding, then coordination compound, ठीक है। बस इतने बात को दिमाग में रखो, करो, मेहनत करो, हो जाएगा, हो जाएगा। जहाँ तक मुझे मालूम है और जहाँ तक मेरा एक्सपीरियंस है वो हो जाएगा। अगर आप सही से मेहनत करोगे, 14 टू 15 आवर्स डेली प्रोडक्टिव पढ़ाई होगी तो वो हो जाएगी आपका, ठीक है। एंड वीडियोस नहीं देखना, अब क्या-क्या नहीं करने हैं वो भी 2 मिनट में आपको बता देता हूँ। यूट्यूब पे ज़्यादा वीडियोस नहीं देखने हैं, ठीक है। अब भी रिंकी पिंकी सिंकी ये चीज़ें थोड़ा सा यार मत करना, लड़कों को बता रहा हूँ। एंड लड़कियों को भी बोलूँगा ये सब चीज़ों पे फोकस अभी ना करें। कर लेते हो आप अगर दोनों चीज़ साथ में मैनेज, देन कोई बुराई नहीं है इसमें, और कोई हाँ कुछ भी नहीं है, ये सब फालतू की चीज़ें जो यहाँ बोला जाता है कि अरे ये, ये तो पढ़ने लिखने वाला नहीं है, ये अलग ही बिजी रहता है, वो सब कुछ भी नहीं है, सब पढ़ने लिखने वाले होते हैं, ठीक है। किसी को जज नहीं कर सकते हो आप लोग। तो अगर दोनों चीज़ें कर लेते हो, सिर्फ पढ़ाई की बातें करते हो तो ठीक है, अदरवाइज़ ये सब मत करो अभी। एंड देन सोशल मीडिया पे टाइम वेस्ट मत करो, और इन सब रिंकी पिंकी सिंकी के कारण ही ज़्यादा सोशल मीडिया पे टाइम वेस्ट होता है, ठीक है। तो वो सब नहीं करना है। इंस्टा फेसबुक और जो भी चीज़ें हैं वो सब एकदम जीरो, एकदम जीरो कर दो अभी, क्लियर है। एंड तीसरा सोना है, अच्छे से नींद लो, बिकॉज वो आपको मदद करेगा मेमोरी मेमोराइज करने में, ठीक है। आपकी मेमोरी जो है ना वो बिल्डअप करेगा, तो नींद बहुत इंपॉर्टेंट है। Six to seven hours daily compulsory है ये, ठीक है। एंड खाना भी अच्छा खाओ, ये तो सबसे इम्पोर्टेंट है। एंड देन फिर पढ़ाई करो बस, और इसके अलावा कुछ भी नहीं करना, हो जाएगा। 220% गारंटीड है, आप सबका हो जाएगा, ठीक है।